आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 5 की जीके वॉक्षीट जीके की वॉक्षीट मैंने अदग लासिस की और अप्लोड की हुई है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर किया हुआ है वहां से भी आप जाकर चेक कर सकते हैं वीडियो अगर इंफॉर्मेटिव लगती है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा जिसे की आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और दूसरों को भी उसकी हैल्प मिल सके तो फ्रेंड्स आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं फ्रस्ट कुशन है इसमें मैच दव फॉलोईंग एक तरफ मैंने इसमें स्टेट्स लिखे वे हैं दूसरी तरफ डांसिस तो हमें यहाँ पर यह बताना है कि कौन से स्टेट में कौन सा डांस होता है जैसे आंद्र प्रदेश आंद्र प्रदेश का क्या होगा कचिपूरी पंजाब भांगडा गुजरात गर्बा ओरिशा ओरिसी केरला केरला का क्या होगा कथकली उसके बाद मनीपूर मनीपूर का मनीपूरी नाम से ही पता चल रहा है तमिल नाडू तमिल नाडू का क्या हो जाएगा भारत नाट्या और सबसे लास्ट है हमारा उत्तर प्रदेश यहाँ पर क्या जाएगा कथक तो इस तरह से बच्चों को स्टेट्स और उनके डांसिस के बारे में आप बता सकते हैं नेक्स्ट कॉश्चन आता है कम्प्लीट अ स्पैलिंग ओफ योगा यहाँ पर हमने क्या किया है कुछ योगास के नेम लिखे हुए और उनकी स्पैलिंग को हमें फिल करना है सबसे पहले है यह सीरासना सिरसना उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पर हो जाएगा हमारा मत्स्यासना इस तरह से ठीक है थोड़ा टिपिकल नेम है तो इस तरह से हम उनकी स्पैलिंग को लर्न कराएंगे उसके बाद है मयूरासना यहां फिल करेंगे नेक्स्ट है हमारा त्रिकोन आसना यह चीज़े पूछी जाती है कौन सा वाला योगा है और उसकी क्या स्पैडिंग है उसके बाद सलाभसना नेक्स्ट है धनुरासना इस तरीके से ठीक है नेक्स्ट क्वेश्टन है यहां पर हमें इंडियन वूमें की नेम लिखने है जिनकी अलग-अलग क्वालिटी है अलग-अलग उन्होंने काम किये है फर्स्ट है जैसे फर्स्ट वूमें टुक्लाइम माउंट एवरेस्ट क्या आएगा आंसर इसमें बचेंद्री पाल फर्स्ट वूमें चीफ मिनिस्टर अफ एंडियन स्टेट अंसर इस सुचेता क्रिपलाणी नेक्स फर्स्ट वूमें गवर्नर अफ इंडियन स्टेट सरोजनी नायडू नेक्स्ट फर्स्ट वूमें प्राइम मिनिस्टर अफ इंडिया इंदिरा गांधी नेक्स्ट फर्स्ट इंडियन वूमें प्रेजिटन अफ इंडिया आंसर इस प्रतीभा पातिल नेक्स्ट कर्शन है हमें यहाँ पर इनको मैच करना है यह कब आता है नाइट अगस्ट नेशनल साइंस डे ट्वंटी एट फैब्री आर्मी डे फिफ्टीन्थ जैन्वरी नेक्स्ट नेशनल यूथ डे यह होता है हमारा 12 जैन्वरी नेशनल पोस्ट डे यह होता है 10 अक्टूबर को इस तरीके से हमें इनको लर्न करना है नेक्स्ट कॉस्टन आता है आंसर दा फॉलविग कॉस्टन यहाँ पर फिस्ट कॉस्टन है How many legs has a shrimp? Answer is 10. How many legs has a crab? 12. How many neck bones does a giraffe have? 5. Next, how many tentacles does an octopus have? 10. Last one is, how many legs do insects have? 8. So, this way we can practice different questions from the kids. So friends, this was class 5 of GK workshop. If you liked this video, please subscribe, like this video and share it. We'll see you in the next video.